नमस्कार स्वागत है आप सभी का पाव ब्रेक्फिस में आपके साथ मैं हूँ निहान अन्ध हपते के आखरी कारुबारी दिन में हम प्रवेश कर चुके हैं और आए देख लेते हैं कि दराश्वे बाज़ारों से हमारे मार्केट्स के लिए किस परकार के संकेत हैं मिली जुली सी शुरुवात यहां पर दिखाए देरियास जिक सनिफ्टी जहां तेई संक उपर ट्रेड कर रहा है दाव फ्यूचर्स बिल्कुल फ्लाट तो नेगिटिव है बारा अंको की कमजोरी वहां दिख रही है वहीं दूसरी तरफ नास्डेक फ्यूचर्स पर नजर ड प्राइरे में बिल्कुल फ्लाट तो नेगिटिव ओपनिंग कराते नजर आ रहे हैं प्रेशर तो लगातार हमने कमॉडिटी स्पेस में भी बनता हुआ देखा एक मात्रचीनी जो है रौशुगर एक कपाद साबित हुआ है वरना सबसे ज़्यादा गिरावट हमने कच्छ आना जाए यह सुस्ती के पीछे कारण ब्रॉडली फैक्टर कौन से रहे हैं यह स्टॉक स्पेसिफिक आक्शन जो चल रहा है बिल्कुल वैसा ही है यह पूरा हफ्ता हमने देखा ग्लोबल मार्केट भी कंसॉलिडेशन के दौर में रहे हमारे मार्केट भी कंसॉलिडेशन दो सो अंक की रेंज में डाउ पर कारोबार हुआ उसमें आप देख रहे हैं एक सो दस अंक नीचे डाउ बंद हो तो बीच में बंद होते हो दिखा तो कुछ बड़ा एक्शन इंडेक्स लेवल पर नहीं था नास्डेक ने जरूर आपने एक परसेंट की गिरावट देखि है हाला कि नंबर्स परसो ही आ गए थे बर टोर्ड़ एंड ओफ मार्केट आते होई दिखे थे तो जादा जो रियाक्शन आया है वो कल आपने टेसला में आते होई दिखा है और रियाक्शन उसी बात का है जिसके बारे में कल हम बात कर रहे थे क्योंकि कंपनी लगातार प प्राइस कट्स कर रहा है तो बाकी आटो शेर्स में भी हमने कमजोरी देखी क्योंकि बाजार अब चिंतित हो रहा है कि इसकी वज़े से प्राइस वार शुरू हो जाएगा और बाकी आटो कंपनी को भी अपने दाम घटाने पड़ेंगे तो सभी के मार्जिंस पर सभी के आगे के परफॉर्मेंस पर आपको प्रेशर आते हुए दिख सकता है तो टेसला तो गिरा ही टेसला के वज़े से बाकी आटो शेर्स में भी गिरावाट आई जिसके वज़े से बाजार पर आपने और दबाव बनते हुए देखा इसके साथ ही AT&T टेलेकॉम कंपनी इसके नतीजे आये थे और यहां पर भी शेर 10% तूटते हुए देखा क्योंकि नतीजे थोड़े मिले जुले थे और गाइडेंस कंपनी की कमजोर थी इस्पेशली सब्सक्राइबर अडिशन को लेकर बाजार में एक चिंता बनती हुए दिखरी है तो इस फैक्टर की वज़े से आकड़े अनुमान से ज़्यादा बढ़ कर आए हैं तो चिंता तो बैठ रही है बाजार में कि ये एकॉनमी स्लोडाउन के संकेत आपको क्लियरली अब रीसेंट कुछ डेटा पॉइंट्स देखें वहां से आते हुए दिख रहे हैं बट फेड का रुख अभी भी रेट हा रहाने के रुक में है बट एकॉनमी में स्लोडाउन आपको आते हुए दिख रहा है तो क्या यहां से और प्रेशर और जो रिसेशन या मंदी का डर है वो और बढ़ सकता है ये भी निवेशकों की चिंता बन रहे है तो इसकी वज़े से भी थोड़ी सुस्ती देखी हाला क कि ओवराल बॉंडील हमने देखा कि कल फिसल कर ही आई फेट के भाशन फेट सदस्यों के भाशन के बावजूद बॉंडील फिसल कर साड़े 3% पर आगे क्योंकि एकनॉमिक डेटा आपके लिए कमजोर आ रहा है यॉरप की बात करें तो यहां पर भी मिला जुला कारोबार एक रेंज में ही थे लगातार हम देख रहे हैं कमोडिटीज में तीन चार दिनों से सुस्त कारोबार है कल भी यह होते हो देखा डॉलर इंडेक्स से थोड़ा साहरा मिला था अदर्वाइस कमोडिटीज पर प्रेशर रहे इस्पेशली कच्छे तेल पर देखे कल करीब करी तीन परसंट तूटा है कच्छा तेल, 81 डॉलर के नीचे आ गया है ब्रेंट आपके लिए और यही मंदी का डर है, डिमांड की चिंता है जिसकी वज़े से हम देख रहे हैं थोड़ा इंवेंटरीज बढ़ने का डर है तो यह पूरे फैक्टर से हैं तो तेल पर प्रेशर तो एसेंचली कुछ जादा बड़ा रियाक्शन अभी भी नहीं आरा, कंसॉलिडेशन के दौर में है बाजार बठा कुछ नतीजों का और एकनॉमिक डेटा पर थोड़ा रियाक्शन कल जरूर आपने देखा है तो यह मोटे दौर पर कारण रहे जिसके वज़े से हमने दे तरफ से 1170 करोड की पिकवाली का फिगर वहां निकला है, लेकिन खरदारी थोड़ी घरेलू संसागत निवेशकों की तरफ से आई है, 833 करोड की खरीद का फिगर वहां आता हुआ दिखाई दिया है, तो अभी भी आप कह सकते हैं, मिले जले से सुसे संकेत हैं, ग्लोबल म सर मॉनिंग, हफ़ते का आखरी कारोबारी दिन है, करना क्या है, कल बिलकुल रेंज पे जाके फाइनली हरे टिक पर बंद होने में काम्याब रहे, आज क्या उमीद की जाए सर? आज भी आप रेंज के बाहर निकलेंगे नहीं, कोई ही सत्राजार पांसो पचापतर ये स्ट्रॉंग सपोर्ट जोन है, आज भी सपोर्ट के तौर पर काम करेगा, फ्रेश कम्जोरी तभी होगी जब सत्राजार पांसो के नीचे जाकर निफ्टी ट्रेड दरना शिरू करे उपर की तरफ सत्राजार शेल्सो पचापतर सत्राजार साथ सो पचापतर ये हल्की फूल के आज के लिए आपके लिए उतावट की जगह है, और इस रेंज में आपको थोड़ी बहुत सप्लाई आती भी दिखेगी, जहां तक बैंक जबने का सवाल है, वही तालीस अजार आट सो बैयानी सेजार ये आप लिए सपोर्ट जोन है और आसानी से टूटने वाला है नहीं, और उपर की तरफ वही बैयानी सेजार पांसो बैयानी सेजार चल्सो सप्लाई जोन है, जहां पर आने पर प्रोफिट बुकिंग भी कोई आती भी दिखेगी, तो ऐसा बड़ा बदला आज के ट्रेंट सेजन में होता दिख नहीं रहे, सिमिद दायरे में कारोबार होता हो दिखेगा, और जैसा कि नहां पिछले तीन दिनों से हो रहा है, चार दिनों से, केश मार्केट के स्टॉक आउट परफॉर्म कर रहे है, मिटके स्मार के शेरों में एक्शन मच, तो चलिए एक तरह से, इसमें अगर कुछ पॉजिटिविटी ढूंडनी है, तो वो यह हो सकती कि आपको शॉकर कुछ नहीं लगेगा, रेंज ट्राप्ट मार्केट है यहां पर, और स्टॉक स्पेसिफिक अक्शन पर फोकस करना है, 17.500 से 575, यह निफ्टी के लिए स उस साड़े 42,000 से 42,600 तक एक्स्टेंड होती दिख रही है, अब सर ने क्लियरली यहां पर अपने वक्तवे में कहा है कि कैश मार्केट में, चुनिंदा स्टॉक्स में अक्शन देखने को मिलेगा और अब हम उसी पर फोकस करेंगे, खबरों के दम पर कहा अक्शन रहेगा, नमबर्स कैसे आते हुए दिखाई दे रहे हैं, पूरा विशलेशन लेकर नुपूर हमारे साथ जुड़ चुकी है, नुपूर बहुत अक्शन हो रहा है, और क्लियरली हर कोई एक्सपर्ट इसी पर बात कर रहा है, नतीजे कैसे हैं, ट्रिगर्स कैसे हैं, क्यूज कैसे है हैं, खबरे कहां पर हैं, जब बता हैं, बिल्कुल स्टॉक स्पेसिफिक अक्शन भरपूर होने वाला है आज पर वीकेंड से पहले आने वाले रिलाइंस के रिजल्ट तो वहाँ पर नज़र रहने वाली, इसके लावा अधित अबुला मनी, तेजस नेटवर्क, हिंदुस और जो प्राइज रखी गई है, वह तो 62 रुपीज के तो यह स्टॉक भी आज नजर में रहने वाला है, इसके अलावा एक स्टेट के चलते हैं, नैसले, जहाँ पर 102 रुपे का आज अज़स्मेंट दिखेगा आपको, जो इंटरिम डिविडेंट है, 27 रुपे का फाइनल डिविडेंट देखे तो 75 रुपे के आज पास है, शोरास्टा सेमेंट जहाँ पर मर्जर होने वाल, मर्जर जो है, वह आज पूरा हो जाएगा, उसके एक स्टेट है, गुजरा सिदी सेमेंट के साथ, तो यह भी स्टॉक आज फोकस में रहेगा, साथी साथ टिप्स इंड ग्रोथ कॉर्डर कॉर्डर बेसिस पर नजर आए, मार्जिंस 18.4% का अनुमान था, उसके अगेंस 18.1% के आसपास आते दिखें, तो थोड़ा सा मिस है नंबर्स में, लेकिन EPS कट का एसिमेंट 1-2% का है, अब रोकरी जिसने थोड़ा सा अपना टागेट काटा है, तो यह भी स्टॉक आज फोकस में रहने वाला है, ऐसे ऐसे प्रिटेंशल जहां पर नंबर्स अच्छली बहुत अच्छे दिखेंगे, क्योंकि जो टैक्सेशन के चेंजेज हुएते हैं, उसका इफएक्ट मार्च के महिने में नजर आया है, नेट प्रीमियम इंकम देखें तो 12% से करीबन बढ़कर आई है, एपी की बाद करें तो 27% की ग्रोथ आपको वहाँ पर नजर आएगी, मुनाफिय में 27% की ग्रोथ है और विन्बी मार्जिन्स भी अनुमान की मुताबिक 32% के आसपास आते दिखें, कैश में साइन्ट जहां पे जो नंबर से वो काफी अच्छ साधा गिर कर आई है, हजार करोड से गिर कर सिफ 88 करोड के आसपास आती दिखें, कामकार्जी लेवल फे कंपनी ने लॉस किया है, 352 करोड का और नेट लॉस करीबन 400 करोड के आसपास का आते दिखा है, न्यूस के बेसिस पे भी कुछ स्टॉक्स आज फोकस में रहने वाल फिनोलेक्स केबल जहां पे कंपनी अपनी पूने के फैसिलिटी वहां पे नया प्लांट लगाने वाली है, कैपैसिटी एक्सपैंशन करने वाली है, तो 290 करोड उस पे खर्च करेगी और 15 महीनों के अंदर इसे शुरू कर दिया जाएगा, तो यह स्टॉक्स में रहने वा तो पूरी लिस्ट आपको नुपूर ने थमा दी है, नजर रखेगा इन सब पे हम भी लगतार अपडेट देते रहेंगे और आपको यहीं पर इस पूरे बास्केट में आज जबरदस्त अक्शन और कमाई का मौका मिल सकता है, तैंक्यो नुपूर, वो पूरी डिटेल दर अजर स्ट्राप्ट मार्केट है, तो निफ्टी बैंक निफ्टी कोई स्कोप है, आज यहाँ पर स्ट्राटेजी अपनाने का? तो बिल्कुल वहाँ पर स्ट्राप्ट मार्केट के लिए एक मजबूत सपोर्ट है, तो अगर यहाँ से कोई करेक्शन अगर आता है, तो बिल्कुल वहाँ पर करेंट लिए कुछ लॉंग पोजिशन बनाए जा सकती है, करेंट लेवल्स में लगता है कि मार्केट इन बिट्विन है, तो शायद 17,500 उन लेवल्स को देखिए, और अगर मार्केट में अगर रिबाउंड आता है, और अगर मार्केट 17,700 के ऊपर अगर ट्रेड करने लग करेंट लेवल्स को देखिए, करेंट लेवल्स को देखिए, और अगर मार्केट अगर इतने बावजूद अगर 17,700 के लेवल्स को अगर क्रॉस करता है, तो अच्छे कर से शाट कवरिंग बनेगी, यह बात हो गई, दूसरी अगर बैंक निफ्टी की बात करेंगे, तो वह नहीं मिलेगी, 42,000 के करीब लॉंग कोजिशन बनाएं, और इस एक्सपारी में हम 42,700, 750 के लेवल्स देख सकते हैं, ओके, बेसिकली भले ही मार्केट यहां रेंस ट्राप्ट हो, लेकिन लोर बैंड की तरफ जाए, चाहे वो निफ्टी हो या बैंक निफ्टी हो, आपको ख अच्छी खासी शॉट कावरिंग दिखेगी, similarly बैंक निफ्टी 42,000 के पास कुछ एंट्री के अक्यूमिलेशन के अच्छे मौकें हैं, 42,750, यह नई एक्सपारी है, इसके अंध तक यह लेवल्स देखने को मिल सकते हैं, तो कहीं भी बुलिश मोमेंटम लॉस नहीं है, ले एक एक करके चाहूंगे, आप बताईए इन सब में क्या सला होगी? सब्सक्राइब करते हैं, लेकिन अवरल जो फॉर्मेशन है, वो बुलिश की तरफ है, तेज़ी की तरफ का है, और यहां पर हमें लगता है, इसके डाउनसाइड इस प्रोजेक्टेड, और कोई करेक्शन अगर रिजल के बाद तो बिल्कुल इसे बहुंग करें, और कुछ सब्सक्राइब करते हैं, जहां पर कुछ प्रोजेक्ट के साथ इसे परफॉर्म करते देखा, बन करते देखा, इसका एक प्राइमरी रॉव माटीरियल है, तो मुझे सर बताइए, एशन पेंस, कल की जबरदस्ट्रेंथ के बाद क्या आज भी स्टीम बाकी है, क्या किया जाए? और सर टारगेट अथाइस सो पचास आपने कहा? सर, Reliance Industries के लिए stop loss आप कोई recommend करेंगे? Okay, 2250 तक का stop loss यहाँ पर लेकर चले, और इस पर भी नज़र रखेगा, यह हम इसले भी कह रहे हैं, क्यूंकि इसके numbers जो है आज बाजार बंध होने के बाद आने वाले. सर, यह तो buzzing action वाले stocks है, आपकी नज़र आज किन stocks पर है जहाँ आपको कमाई बनती दिख रही है? कर दिख रहा है, और यहाँ पर यहाँ पर यह स्टॉक अगर रैली करता है, तो वापस एक बार 560 के लेवल भी बिता सकता है, तो 544-456 के खी रही है, और stop loss यहाँ पर 535 के गा, तार्गेट रहे हैं, तो एशन पेंस पर तो फोकस कें, इंसिडेंटली वो आज शिकान सर की best picks का भी हिस्सा रही है, SBI पर भी फोकस करिएगा, 560 तक का target बनता दिख रहा है, खरदारी करके चलिए, आज market जब खुलते हैं, 535 का stop loss आपको यहाँ लगा कर चलना है, तो एक्विटी स्पेस में बहुत जबर्दस आक्शन रहेगा, स्टॉक स्पेसिफिक आक्शन पर कर पांच महीने के हाइस सेक, अच्छा तेल अब तीन हफ़ते के लोज पर आ गया है, 87 डॉलर के पार निकला था पिछले हफ़ते और अब हम देख रहे है, 80 डॉलर के करीब आ गया है, साड़े 6 से 60 डॉलर का correction हो चुका है, क्या अभी भी गिरावट बाकी है, क्या करना चाहि से यहां पे एक negative impact देखने को मिलेगा, और एक full of safety को मिल सकता है, प्राइस में, मेरी खार से यहां पे स्मुड़ा सा डाउंसाइड और देखने को मिलेगा, 63, 70, एक M6 का लेवल होगा, जहां पे कि हम selling initiate कर सकते है, 6400 का टागेट होगा, 6400 का लगा सकते है, इंटिनाशनल मा अपनाई है, नीचे 6300, 6300 का टागेट आपको देखने को मिल जाएगा, और 6400 का stop loss लगाना है, अच्छा दायरे में फसा हुआ है, सोना और चांदी, डॉलर इंडेक्स की महरबानी पर ही पूरी तरह से यह movement दिखा रहे हैं, अब आपकी क्या सला होगी, domestic market बिल्कुल flat यहां इक पर दिखे तो थोड़ा सा यहां पर स्थेवन बाइग जो है, फिर से डेटर्ना सबस्ति है, ओपनिंग हो सकते है कि थोड़ा सा करेक्शन आतावा, देखे या गया गब दीख सकते आता हुआ, लेकिन मेजर क्रेंग जो है वो अभी भी बाई का है, और डॉलर इं यहां पे 6,800 की तरफ तरफ चाहते हैं पूने में और सिल्वर पर क्या राय होगी? अजी सिल्वर यहां पर बहुत बढ़िया अभी पोफॉर्म कर सकता है अजिकि यहां पर जो वाल्ट है वहां पर भी सिल्वर में पोड़ी सी कमी आई है तो मेरे ख्यास अगर आज की दिन की भी पात करूँ तो प्राइसे हो सकता है की 6700 रुपे तक का उपर का मूव यहां पर दिखाए और हम हो सकता है की 7500,950 तक के लिफॉस आता हुआ देखें तो 7600 यहां पर बिल्कुल अप्रोच कर सकती है यह कमॉडिटी आज के दन में अचाब चाइना के तकड़े डेटा के बाबजूद हमने देखा है मेटल्स डगमगा गए जो भी स्ट्रेंथ थी पूरी तरह से गायब हो गई यहां पर कॉपर में एक डाउंसाइड लेवल आएगा कल के दिन में दिल्कुल डिफाइनिंग मूव आई थी नीची की तरफ मुझे लग रहा है कि प्रैसर 760 के करीब आएंगे तो 766 की तरफ यहां पर सलिंग करना है 760 का टागेट होगा stop loss यहां पर हम प्लेस कर सकते हैं 769 का ओके चलिए तो यहां पर सोने चांदी में जहां पर कुछ खरदारी की रणीती अपना सकते हैं कच्चे तेल और मेटल्स क्योंकि यहां सबसे ज़ादा प्रेशर दिखा है तो सेल की रणीती अपनानी है 766 के पास कॉपर बेच के चले 779 का stop loss, 760 और उसके नीचे के लेवल्स आपको कॉपर में देखने को आज मिल सकते हैं तांक्यू बंदना जी हमारे साथ जुड़ने के लिए बताने के लिए कि नॉन आगरी स्पेस में कहां कहां है कमाई के मौके आईए बढ़ते आगे हैं आगे एफाई आर यारी एफाई इंवेस्मेंट रिपोर्ट्स की तरफ तो फॉरें ब्रोकरेजिस की रिसर्च क्या कहती है कहां है एफाई इसकी नजर पूरी डिटेल लेकर आशिश हमारे साथ जोड़ चुक है आशिश मौनिंग बताइए इसकी नतीज़ों के बाद एच्सी एल टेक यहां पर रिपोर्ट्स हाई है से एलसे की तरफ से आउट परफॉर्म की रेटिंग को बरकरा रखा गया एक हजार सैंथीज की क्लोजिंग है 1200 रुपे का टागेट दे रहे मौगएन शेली ने देखिया ओबरवेट की रेटिंग को बरकरार रखा लिकें टागेट को ठोड़ा सा एजस्ट किया है यहां पर आपको रखना है फोकस क्योंकि एक हजार पचास से बढ़ा कर ग्यारा सो पचीस कर दिया है वहाई मैं को आप देखें तो आउट परफॉर्म की रेटिंग जो है इन्होंने बरकरार रखे 1580 रुपे की लक्ष के लिए यहां पर भी आज आपको नतीजों का इंपाक्ट देखने को मिलेगा से आउट परफॉर्म की रेटिंग को बरकरा रखें लक्ष इन्होंने बढ़ा है 455 से बढ़ा कर 520 कर दिया है 456 की क्लोजिंग चल रही है जेपी मॉगन ने न्यूटरल की रेटिंग को बरकरा रखे 40 रुपे से लक्ष को बढ़ा कर 480 कर दिया है मॉगन स्टाली ने ओवरवेट की रेटिंग को बरकरा रखे 600 रुपे की लक्ष के लिए जेफरीज भी खरीदारी किराए देरे गोल्डमेंट सैक्स की न्यूटरल की रेटिंग है और मेक्वाइरी ने आउट परफॉर्म की रेटिंग दी है 580 रुपे की लिए इसके अलावा एंफिसिज यहाँ पर आपको रखनी है सबसे ज़्यादा नजर क्योंकि जेपी मॉगन की तरफ से रिपोर्ट आई है जहाँ पर रेटिंग को कर दिया गया है डाउंग्रेट पहले न्यूटरल की राय थी अब अंडर्वीट की रेटिंग दिये और लक्षम में एक और आईटी स्टॉक है जो आप अपने रेडार पर रखेंगे वो है टेक मेंद्रा जहां पर जेपी मॉगन की तरफ से रिपोर्ट आई है और सिमिलरली जैसे की एंफिसिज में में आपको बता है यहाँ पर आप देखें कि न्यूटरल से रेटिंग को घटा कर सामने रखने के लिए आई ऐसे के साथ पार ब्रेक्फस को में ही राप अप करते लेकिन बने रहीएगा जी बुजनस के साथ